So hey guys, welcome back to Power Drag. I hope so आप लोग टाटा की अल्ट्रोज़ के बारे में तो जानते ही होंगे। हो सकता है काफ़ी लोग टाटा की अल्ट्रोज़ को ओन भी करते हों, बट काफ़ी लोग चाहते होंगे कि यार हमें थोड़ी एस यू वी टाइप गाड़ी चाहिए, अल्ट्रोज़ जैसे डिज़ाइन में मिल जाए तो भाई कहने ही क्या है। और उसमें भी अगर कूपे डिज़ाइन आ जाए फिर तो भाई मतलब एकदम एक्सट्रीम लेवल का कुछ मतलब खतरनाक प्रोडक्ट हो जाएगा, क्योंकि उसमें आपको हाई ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाती है, एस यू वाली लुक भी मिल जाती है, बड़ा बूट स्पेस भी मिल जाता है। तो फिर यार एक गाड़ी के अंदर ही अगर आपको सब कुछ मिल जाए तो फिर तो इससे ज़्यादा बंदे की एक्सपेक्टेशन और क्या ही होंगी। तो ऐसा कुछ टाटा ने कमाल का काम कर दिखाया। तो गाइज़ आज काफ़ी सारे मतलब रूमर्स मिले हैं, काफ़ी सारी रेंडरिंग इमेजेस आई हैं जिनसे पता चल रहा है कि टाटा अल्ट्रोज़ का एक कूपे एस यू वी स्टाइल वाला वेरिएंट टाटा बहुत ही जल्दी इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाला है। तो आज बात करेंगे इस गाड़ी के बारे में डिटेल में, कब आएगी, क्या प्राइस पे आएगी और क्या क्या फीचर्स ऑफर करेगी, और अल्ट्रोज़ में और altroz coupe SUV के अंदर हमें डिफरेंस क्या देखने के लिए मिलने वाला है। तो वेल करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हो। तो फटाफट सबसे पहले बात करते हैं इसके हम लुक्स के बारे में। तो ओवरऑल अगर आप लोग देखेंगे तो लुक्स के अंदर आपको देख के साफ पता चलेगा कि जो न्यू वाली मतलब कूपे स्टाइल वाली एसयूवी है थोड़ी सी देखने में बोल्ड है, बड़ी है, थोड़ी सी मैसिव लग रही है और देखने में लुक काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है, जिस बात में कहीं से भी दो राय नहीं है। अब बात आती है डायमेंशंस की। जो अल्ट्रोज़ है आपकी, जो नॉर्मल अल्ट्रोज़ आती है वो एक sub four metre premium hatchback car है, जिसके अंदर आपको पता है कि चार मीटर के अंदर अंदर उसकी लेंथ विड्थ हाइट आई जाती है, जो बताने वाली कोई बड़ी चीज़ नहीं है। बट जो न्यू एसयूवी आएगी कूपे डिज़ाइन वाली, उसके बारे में बात करेंगे, वो थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसमें कि आपकी जो लेंथ है उसको अब कंपनी थोड़ी सी बढ़ाने वाली है। हो सकता है कि वो फोर मीटर से अबव चली जाए, फोर पॉइंट वन मीटर के आसपास रहेगी, जिससे कि गाड़ी की जो डिज़ाइन है थोड़ी सी और ज़्यादा बोल्ड हो जाएगी, थोड़ी सी और ज़्यादा बल्कि लगेगी देखने में। दूसरा बड़ा अपडेट आपको इसके फ्रंट के डिज़ाइन के साथ देखने के लिए मिलने वाला है। अल्ट्रोज़ की अगर आप टॉप वेरिएंट भी परचेज करते हैं तो आपको प्रॉपर एलईडी लाइट का शेल नहीं मिलता, एलईडी लाइट का सेटअप नहीं आता है, आपको प्रोजेक्टर ही आता है। तो उसको यहाँ पे कंपनी ने टोटली चेंज करने के बाद एक अच्छा काम ये कर दिया है कि आपको एलईडी डीआरएल दे दिया है एंड उसी के साथ जो इसका एलईडी का शेल है वो आपको चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, जिसमें से कि दो लो बीम के साथ काम करेंगे, दो आपके हाई बीम के साथ काम करेंगे। फ्रंट की जो ग्रिल है उसको चेंज कर दिया, उस पर काफ़ी सारा क्रोम ट्रीटमेंट दे दिया है। एंड ओवरऑल अगर नीचे की तरफ देखें जो इसके फॉग लैंप्स आते थे और फॉग लैम्प के पास जो पुरानी अल्ट्रोज़ में डीआरएल आते थे उनसे काफ़ी ज़्यादा बेटर न्यू वाली के डीआरएल्स वगैरह और डिज़ाइन कर दिया, जो पर्सनली देखने में मुझे तो काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है। जो मुझे लगता है कि इन्होंने एक अच्छा काम करा है, क्योंकि पहले जो इसके फॉग लैंप और मेन हेडलैम्प थे उनमें ज़्यादा बीच में गैप नहीं लगता था, अब गैप कर दिया तो आई थिंक फॉग लैम्प जो है वो रोड को और भी अच्छे तरीके से दिखाएंगे, ड्राइवर के पॉइंट ऑफ व्यू से रोड विजिबिलिटी वगैरह थोड़ी सी और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगी। वहीं पे साइड प्रोफाइल में अगर बात करी जाए तो अब इसमें आपको न्यू आर सेवनटीन इंचेस तक के बेहतरीन ब्लैक कलर के एलॉय व्हील देखने के लिए मिलेंगे, जो खुद में ही काफ़ी ज़्यादा शानदार है। रेड कलर के कैलिपर्स भी आ, आ सकते हैं, जो कि देखने में गाड़ी को थोड़ी सी स्पोर्टियर फील कराएंगे। अब अगर फीचर्स की बात करते हैं या फिर रियर लुक की बात करते हैं तो रियर लुक के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस आने वाले हैं, बट उससे पहले थोड़ा सा इंटीरियर फीचर और प्राइस देख लेते हैं।
तो इंटीरियर के अंदर आपको इसमें अल्ट्रोज़ जैसी सारी ही चीज़ें देखने के लिए मिलने वाली है, चाहे वो इसका सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर हो जैसा कि अल्ट्रोज़ में आता है, बट इस गाड़ी के अंदर आपको प्रॉपर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। और इसके अंदर आप लोगों को काफ़ी सारे डिफरेंशियल मोड्स भी मिलेंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है, अच्छी आपको माइलेज चाहिए तो आपको इकोनॉमी मोड पर चलाना पड़ता है, अगर आपको अच्छी पावर चाहिए तो आप इसको मतलब अपना बिल्कुल पावर जिस मोड में आपको ज़बरदस्त पावर मिलती है स्पोर्ट्स मोड, उसमें भी डाल के चला सकते हैं, एंड नॉर्मली चलाना है तो वो भी आप चीज़ कर सकते हैं। जो आपकी नॉर्मल अल्ट्रोज़ आती है उसके अंदर जो आपका ओ आर वी एम है वो फेंडर के ऊपर माउंटेड रहता है, बट अब जो ओ आर वी एम पे, सॉरी, जो आपका इंडिकेटर है वो फेंडर के ऊपर माउंटेड रहता है। अब जो आपका इंडिकेटर रहेगा वो ओ आर वी एम के ऊपर प्लेस कर दिया जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार लगता है, हर कंपनी करती है। तो टाटा अल्ट्रोज़ के जो कूपे एस यू वी वेरिएंट रहने वाला है उसके अंदर भी आपको ऐसा ही देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी इस गाड़ी के अंदर आपको एक दूसरी बड़ी अपडेट इसके रियर के डोर हैंडल में देखने के लिए मिलेगी। अल्ट्रोज़ का जो डोर हैंडल है वो थोड़ा सा अलग से डिज़ाइन का, बट इसका नॉर्मल बॉडी के ऊपर लगा देंगे, क्योंकि अगर इसका बॉडी पे से हटाएंगे तो थोड़ी गाड़ी अजीब सी लग सकती है, तो इसलिए उसको वापसी से अपने बॉडी के ऊपर लगा दिया है। फीचर्स की अगर मैं आप लोगों से बात करूँ तो यहाँ पे इसके अंदर फीचर्स में आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। लगभग नाइन इंचेस तक की floating infotainment touch screen system आएगी, जो कि अल्ट्रोज़ से बड़ी रहने वाली है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वो भी वायरलेस सपोर्ट के साथ मिलेंगे, जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आने वाला है, जिसके अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, आपका स्पीडोमीटर, आपका आरपीएम मीटर, उसके अलावा power, torque, current mileage, AC on है ऑफ है, कौन सा गाना चल रहा है, गाड़ी के अंदर कोई वार्निंग लाइट्स तो नहीं आ रही, मतलब छोटी मोटी है बड़ी से बड़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसकी infotainment screen sorry instrument cluster पे आ जाएगी। और कोई बड़ी प्रॉब्लम होगी तो इंफोटेनमेंट स्क्रीन के ऊपर भी आपको नजर आ जाएगी। 90 डिग्रीज तक के ओपन होने वाले डोर इसके अंदर भी मिलेंगे, जिससे कि हेल्दी लोगों का बैठना और उतरना थोड़ा सा कंफर्टेबल और ज़्यादा हो जाता है। एलईडी लाइट्स आने वाली है एलईडी डीआरएल्स के साथ, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ। एम्बिएंट लाइटिंग मिल जाएगी गाड़ी के अंदर, cruise control, rear AC vent, driving modes, idle start stop, rain sensing wiper, wearable की, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल ओआरवीएम्स और top of the line variant के अंदर इलेक्ट्रिक हैंड ब्रेक आने की भी एक्सपेक्टेशंस हैं। अब इतने सारे फीचर टाटा ने दे दिया तो काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि क्या ये गाड़ी अल्ट्रोज़ से महंगी होगी। तो जी हाँ गाइज, आप लोग अगर इस गाड़ी को परचेज़ करेंगे तो अल्ट्रोज़ से आपको इस गाड़ी के ऊपर कम से कम भी नहीं तो सत्तर हज़ार रुपये बेस वेरिएंट पर और top of the line variant पे एक लाख दस हज़ार के आसपास एक्स्ट्रा पे करने पड़ सकते हैं। डिसीजन आपका रहेगा कि आपको इसको लेना है या नहीं लेना है। बट एक चीज़ और बता देता हूँ, अल्ट्रोज़ को आप लोग जानते हैं कि इसका जो 1.2 पेट्रोल इंजन है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं है, जो वो थोड़ा सा बदनाम भी है उस चीज़ के लिए। बट वहीं पे सेफ्टी के मैं लहजे से बात करूँ तो गाड़ी फाइव स्टार रेटेड है, अल्फ़ा प्लेटफॉर्म के ऊपर बनी रही है, बनी हुई है। सेफ्टी के मामले में तो एक परसेंट भी इस गाड़ी पर डाउट करना खुद में ही बेवकूफ़ी वाली बात होगी। तो आपको जान के खुशी होगी कि इसके अंदर 1.2 लीटर का three cylinder turbo petrol engine offer करा जाएगा, नेक्सॉन वाला सेम टू सेम, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। गाड़ी बड़ी होगी, बोल्ड होगी, तो यार इसके अंदर बड़ा पावरफुल इंजन होना भी जरूरी है। और डीजल में 1.5 लीटर वाला डीजल इंजन मिल जाएगा, जो काफ़ी सही है। नेचुरली एस्पिरेटेड इसके अंदर आने के चांसेस काफ़ी कम है, जिससे कि कहीं ना कहीं इसकी परफॉर्मेंस के ऊपर डाउट उठते हैं, उंगलियाँ उठती है। तो उससे बढ़िया है कि कंपनी सीधा से इसके अंदर भी आपको टर्बो दे देगी, जैसे कि अपना नेक्सॉन के अंदर आता है।
अब काफ़ी लोग कहेंगे कि इनके पास ऑलरेडी एक सेडान है जैसे कि टिगोर है, तो इनको ये गाड़ी लॉन्च करने की क्या ज़रूरत है। तो गाइज़ एक सेडान में और एक कूपे एसयूवी के अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है, धरती आसमान का फ़र्क होता है। वो एक सेडान गाड़ी है जिसको आप मतलब अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस भी नहीं मिलती, बस बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है। तो इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी अच्छी मिलेगी, टायर भी बड़े मिलेंगे, बड़े टायर होंगे तो अच्छी ग्रिप होगी, और साथ के साथ इसमें आपको बूट भी मिल जाता है और एसयूवी वाली फील भी है, तो और क्या ही चाहिए बंदे को ज़िंदगी में। खैर अब अगर बात करी जाए इसके लॉन्च के बारे में तो ये गाड़ी कब तक लॉन्च करी जा सकती है और लॉन्च होने के बाद किन के साथ इसका राइवल रहने वाला है। तो गाइस ये गाड़ी लॉन्च करी जा सकती है भारतीय मार्केट के अंदर 2022 के मिड तक, मतलब आने में गाड़ी को भी लगभग टाइम है थोड़ा सा। तो आप लोग मन बना सकते हैं, प्लान कर सकते हैं कि क्या आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। राइवल की अगर बात करी जाए तो ये गाड़ी काफ़ी कार्स के साथ राइवल करेगी, बट जो इसके लुक वाइज है, थोड़ी डिज़ाइन है जैसे कि एक्स यू वी नौ सौ आ रही है वैसी आपको देखने के लिए मिल सकती है, बट उसके साथ इसका बिल्कुल भी राइवल नहीं है, वो एक बहुत कॉस्टली प्रोडक्ट चला जाता है। बट ये आपको एक दस ग्यारह लाख रुपए के अंदर अच्छा प्रोडक्ट मिल रहा है, तो आई थिंक सो आप इसके साथ जा सकते हैं। अभी अगर आज की डेट में देखा जाए तो मुझे नहीं लगता है कोई भी गाड़ी इस टाइप के डिज़ाइन के साथ आती है, बट अगर फिर भी प्राइस के हिसाब से देखें तो कहीं ना कहीं क्रेटा हो गई, सेल्टोस हो गई, सोनेट, नेक्सॉन, इन सारी गाड़ियों को ये राइवल करेगी प्राइस के हिसाब से। बाकी यार भाई ये अलग ही लेवल की चीज़ है, हो सकता है कि काफ़ी लोग इसको काफ़ी ज़्यादा पसंद करें और इसके अंदर आपको मोबाइल फ़ोन कनेक्टिविटी के भी थोड़े से टाटा फीचर ऑफर कर देगी। अब काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि क्या इसके अंदर जो सनरूफ वगैरह वो पैनारोमिक आएगी या फिर एयर वेंटिलेशन वाली सीट्स आएंगी या हीटेड ओ आर वी एम या फिर आपके स्टीयरिंग के अंदर जो एडजस्टमेंट के मोड्स आते हैं वो सारी चीज़ें आएंगी या नहीं आएंगी। तो गाइस एक्सपेक्टेशन यही है कि शायद ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी, बट हो सकता है कि इन फ्यूचर अगर कंपनी प्लान करती है कुछ देती है तो मैं मेक श्योर वीडियो बना दूंगा। अब अगर लगा हो कि वीडियो इन्फॉर्मेशन से भरा हुआ था, इन्फॉर्मेटिव था, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो और बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे कि मैं अगली जो भी वीडियो डालूँ आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने किसी भी एक फ्रेंड के साथ ज़रूर से शेयर करना। तो करते हैं आज की इस वीडियो क्लोज, होप सो मज़ा आया होगा। आया तो भाई कर देना लाइक, थोड़ा सा सपोर्ट कर दो, सब्सक्राइब कर दो। तो आज की वीडियो करते हैं क्लोज, जब तक के लिए बाय बाय।